हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope मेरे सभी फ्रेंड्स बहुत अच्छे होंगे। सुबह सुबह का टाइम है और यहाँ पे फिर से मेरी साफ़ सफाई चालू हो गई है। दशहरा नवरात्रि होके गया है, उसके बाद अब दिवाली की तैयारी शुरू हो गई है। तो दिवाली की तैयारी के लिए मैंने पहले से कोई साफ़ सफाई नहीं की थी। नवरात्रि में साफ़ सफाई हुई थी लेकिन बहुत ज़्यादा डीप क्लीनिंग नहीं हुई थी, क्योंकि नौ दस दिन व्रत भी रहता है तो मैं ज़्यादा स्ट्रेस नहीं देती हूँ अपने आप पे। तो पहले आ, क्या करती हूँ, थोड़ा बहुत साफ़ सफाई कर लेती हूँ, क्योंकि नवरात्रि में अगर डीप क्लीनिंग कर लूँ तो फिर से घर मुझे गंदा लगने लगता है, क्योंकि नवरात्रि में होम भी होता है, रोज़ की धूप दिया अगरबत्ती करते हैं तो उसमें वो घर में एक अलग सा कालापन जैसा लगने लगता है धूप की वजह से, जो धुआँ होता है उसकी वजह से। तो मैं ज़्यादा डीप क्लीनिंग दिवाली में करना पसंद करती हूँ। तो अब दिवाली के लिए मैं यहाँ पे सबसे पहले जो भी मेरे हर रूम के लॉफ्ट है ऊपर इस तरह से बर्जा बना है सामान रखने के लिए, स्टोरेज के लिए, तो वो सभी सेक्शन को पहले क्लीन करती हूँ, क्योंकि ऊपर का सेक्शन जब एक बार क्लीन हो जाता है तभी नीचे का सेक्शन साफ़ करने में मज़ा आता है। नहीं तो हम नीचे का सेक्शन पहले कर लेते हैं तो ऊपर का सेक्शन जब करने जाते हैं तब ऊपर की गंदगी फिर से नीचे के सामानों में आ जाती है। तो सबसे पहले मैं प्रेफर करती हूँ कि ऊपर के जो भी चीज़ें हैं उसे एक बार मैं दिवाली में ही इस तरह से सभी चीज़ों को निकाल के उसे शॉर्ट आउट करती हूँ कि कौन सी चीज़ मुझे चाहिए और कौन सी चीज़ मुझे अब बाहर निकालना है। का साल भर रखने के बाद समझ में आता है कि ये चीज़ तो साल भर में कभी यूज़ ही नहीं हुआ, तो इसका मतलब इसका हमें कोई यूज़ नहीं है। तो उस तरह की चीज़ें मैं निकाल देती हूँ। तो और हमारी लेडीज़ों की बहुत आदत होती है कि हम चीज़ों को जमा करते जाते हैं, सोचते हैं कभी तो काम आएगा, कभी तो काम आएगा। उस चक्कर में काफ़ी सारी अननेसेसरी चीज़ें घर में जमा हो जाती है। और अभी काफ़ी सारा घर में काम भी होना है, साथ ही साथ वो भी होना है। आज कुछ एक्स्ट्रा भी मेरे घर में काम होना है, तो मैंने सोचा गंदगी तो होनी है तो ये भी सफाई साथ ही साथ हो जाएगी, दो बार मुझे चीज़ों को करना नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से पहले सभी चीज़ों को मैंने नीचे उतार लिया है। उसके बाद ऊपर के सेक्शन में इसे क्लीनिंग कर लूँगी, झाड़ू वाड़ू लगा दूँगी, क्योंकि ऊपर का सेक्शन इतना बिल्डर ने जो बना के दिया है फिनिशिंग में नहीं है, तो वहाँ पे बहुत अच्छी तरह से भी साफ़ सफाई करो तो भी एक धूल मिट्टी जैसे प्लास्टर बहुत अच्छी तरह से नहीं हुआ है तो धूल मिट्टी वहाँ जमा होती रहती है। धूल मिट्टी क्या जमा होती है, क्योंकि डोर है, बस उसके ही जो सीमेंट है वो थोड़ा थोड़ा जैसे झड़ता रहता है। तो इसलिए मैं ऊपर ज़्यादा कोई रेगुलर चीज़ें नहीं रखती हूँ, जो मुझे कभी कभार यूज़ होती है वही चीज़ों को रखती हूँ। तो इस तरह से देखिए सभी चीज़ों को मैंने नीचे उतार लिया है। इतने में ही देखिए काफ़ी सारा मेरा किचन बिखर गया है। अब अच्छे से इसमें मैं डीक्लटर कर लूँगी कौन सी चीज़ मुझे चाहिए और कौन सी मुझे निकाल देनी है। जो चीज़ें मुझे चाहिए थी उसे मैंने रख लिया है, बाकी चीज़ों को निकाल दिया है और साफ़ सुथरा करके सभी चीज़ों को ऊपर मैं रख दे रही हूँ। दोनों बेडरूम और किचन के लॉफ्ट को अच्छे से क्लियर कर लेने के बाद आप देख सकते हैं इतना सारा एक्स्ट्रा सामान निकला है जो मुझे ज़रूरत नहीं लगती है। तो ऐसी चीज़ों को अपनी मोह माया छोड़ के उसे हमें अलग कर देना चाहिए, डिक्लटर करना चाहिए। मोह माया में अगर हम पड़े रहें तो हमारा घर एक भंगार खाना बन जाता है। तो इस तरह से जो भी चीज़ें हमें नहीं यूज़ होती हैं उसे किसी ज़रूरतमंद को दे देना चाहिए, जिससे उन्हें भी उनकी भी ज़रूरत पूरी हो और हमारा घर भी साफ़ सुथरा रहे। इतने देर में सोफ़ा का कवर बनाने वाले भैया आ गए थे। हमने सोफ़े का कवर चेंज करने के लिए ऑर्डर दिया था, क्योंकि सोफ़े का कवर जो फैब्रिक है उसे देख देख के मैं बोर हो गई थी। सात से आठ साल हो गया था मेरे ये सोफ़ा को लिए हुए। मैंने ये रेडीमेड सोफ़ा लिया था, लेकिन सात साल के बाद आप देख सकते हैं इसका जो ये फोम है ये टूट टूट के जैसे चूरा होके गिरने लगा था, क्योंकि रेडीमेड जब हम लेते हैं तो अंदर वो कौन सा माल मटेरियल लगाते हैं हमें कुछ समझ में नहीं आता है। सात आठ साल तो मैंने इसे बहुत ही रफ टफ यूज़ किया, लेकिन अब जब मैं कवर निकालती हूँ धोने के लिए तो इस तरह से उसमें से चूरा होके निकलता है, पूरी गंदगी फैलती है। और सोफ़े वाले ने जो पहले हमने सोफ़ा लिया था उन्होंने इस फोम पे कपड़ा भी लगा के नहीं दिया था, तो अब मुझे ये फोम भी चेंज करना था और जो इसका फैब्रिक है कवर का वो भी चेंज करना था, क्योंकि प्रिंटेड फैब्रिक देख देख के मैं बोर हो गई थी। तो मुझे थोड़ा सोफ़े का लुक चेंज करना था। सोफ़े का जो लकड़ी है, फर्नीचर है वो काफ़ी अच्छा है, सिर्फ इसका फोम में प्रॉब्लम आ गया है और कवर तो अच्छा ही है, उसे मैं रख दूँगी और थोड़े-थोड़े दिन चेंज करके लगाऊँगी। तो अभी कुछ नया फोम लगाने वाली हूँ और नया क्लॉथ लगाने वाली हूँ, फैब्रिक लगाने वाली हूँ। इस तरह से जब भी मैं इसे कवर को, सोफ़े के कवर को धोने के लिए निकालती थी तो वैसे ही मेरे घर में गंदगी हो जाती थी, तो इसलिए मुझे इसे चेंज करना ज़रूरी था। अब यहाँ पे उन्होंने कवर निकाल के लेके चले गए हैं, तो इसे मैं वॉश करके रख दूँगी और थोड़े-थोड़े दिन से नए पुराने दोनों को चेंज करती रहूँगी।
इतने में ही देखिए कितनी गंदगी फैल गई है। घर में हम छोटा या बड़ा कुछ भी काम कराने लगते हैं तो काफ़ी सारी गंदगी हो जाती है। तो इसलिए मैंने आज सोचा कि आज तो गंदगी होनी ही है, तो उसी के साथ साथ सफाई भी करा लूँ। और साथ ही आप देख सकते हैं ये मेरे बाथरूम और टॉयलेट का डोर है, ये भी काफ़ी ख़राब हो गया है। बिल्डर इस तरह से डोर दिया था, था तो बहुत ही मजबूत सा लकड़ी का, लेकिन ये भी टाइम के साथ साथ ख़राब हो गया है। नीचे की तरफ से इस तरह से लकड़ी सड़ गई है, क्योंकि नीचे की तरफ बाथरूम टॉयलेट में पानी का यूज़ होता है, तो काफ़ी सारा इसमें मतलब गंदगी होके ये ख़राब हो गया, सड़ गया था। तो देख के बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, तो इसे भी मुझे चेंज करना था। तो ये इसका भी मैंने ऑर्डर दे रखा था दोनों डोर का, तो वो भी आज ही भैया आने वाले हैं इसे चेंज करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए वो भैया भी आ गए हैं डोर को चेंज करने के लिए। तो यहाँ पे डोर को वो निकाल के उनका काम शुरू करेंगे। सोफ़ा वाला भी अपना कवर बना के लाएगा, अभी थोड़ी देर में आने वाला है। तो उसी के साथ साथ जब इस तरह से अपने घर में काम होता रहे तो हमें भी बैठ नहीं जाना चाहिए, हम भी साइड बाय साइड में अपने काम भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं मेरे किचन का जो नीचे का सेक्शन था उसे भी मैं साफ़ करने लगी हूँ कि साथ ही साथ सभी काम होते रहेंगे, नहीं तो हमारा फिर अलग-अलग टाइम पे एनर्जी वेस्ट होती है। वैसे तो अगर हमें साफ़ सफाई करना होता है तो हमें दो चार दिन से मूड बनाना पड़ता है, प्लान करना पड़ता है। लेकिन अगर हमारे घर में छोटा या बड़ा कोई भी काम होने वाला रहता है तो हम लेडीज़ों में एक अलग ही एक्साइटमेंट होता है, अलग ही एक खुशी होती है कि हमारे घर में कुछ चीज़ चेंज होने वाला है जिससे हमारे घर का लुक भी चेंज होगा। तो एक अलग ही एक्साइटमेंट के साथ हम अपने घर का काम फटाफट निपटाने की कोशिश करते हैं। तो इसी तरह से देखिए यहाँ पे मैं किचन के जो नीचे के मेरे सेक्शन हैं सभी चीज़ों को मैं निकाल लेती हूँ और निकाल के अच्छे से उसकी डीप क्लीनिंग करती हूँ, अंदर के तरफ से अच्छे से क्लीन करती हूँ। यहाँ पे मैं जो ये क्लीनर का यूज़ कर रही हूँ इसकी वीडियो मैंने शेयर की थी आप लोगों के साथ। बहुत ही अच्छा, बहुत ही यूज़फुल और इफ़ेक्टिव ये क्लीनर है। तो एक बार आप इसे लगा बना के ज़रूर ट्राई करना। हर जगह कोई भी चीज़ पे आप इसे स्प्रे करके क्लीन करेंगे, आप देखेंगे दो मिनट में ही वो चीज़ बहुत अच्छे से क्लीन हो जाती है। तो इस तरह से क्लीनिंग कर लेने के बाद यहाँ पे जो भी चीज़ें यहाँ पे थी सभी को मैंने अच्छे से सेक्शन बना दिया है, क्योंकि जब इस तरह से हम डीप क्लीनिंग करते हैं तो हमें थोड़ा बहुत हमारे मन में आता है कि ये चीज़ यहाँ का वहाँ कर दे, वहाँ का यहाँ कर दे, तो एक चेंज भी हो जाता है जिससे देखने में भी अच्छा लगता है और हमारा जो स्पेस होता है वही बढ़ जाता है, उसके हम यूटिलाइज़ करने की कोशिश करते हैं चीज़ों को और जगह को।
और यहाँ पे मैं कभी भी क्लीनिंग करती हूँ तो एक साथ सभी चीज़ों को बिखेरती नहीं हूँ, एक एक सेक्शन की क्लीनिंग करती हूँ। जिस तरह से टाइम मिलता है, अगर इतना सेक्शन करने के बाद मुझे लगता है कि अब दूसरा काम कुछ करना है तो मैं यहीं पे डीप क्लीनिंग करना छोड़ देती हूँ और नहीं तो फिर और आगे का एक सेक्शन निकाल लेती हूँ। तो देखिए इतने देर में मैं अच्छे से सभी चीज़ों को मैंने एडजस्ट कर दिया है। तो ऊपर के सेक्शन में सभी मैंने टिफ़िन्स रख दिए हैं, जो भी स्टील के या ग्लास के हैं। एक तरफ मैंने सब बाउल और प्लेट्स रख दिए हैं, एक तरफ ग्लास रख दिए हैं कि कोई भी चीज़ हमें जब निकालना हो तो हमें सभी चीज़ों को उठा के यहाँ वहाँ नहीं करना पड़े, आराम से हम इजीली ले सकते हैं। और उसमें से जो चीज़ें मुझे नहीं चाहिए थी, काफ़ी पुरानी हो गई थी, उसे मैं किसी को दे दूँगी। ऊपर का सेक्शन हो जाने के बाद अब नीचे का सेक्शन भी कर लूँगी। जो छोटे-छोटे आपको डब्बे दिख रहे हैं उसे भी सभी को खाली करके अच्छे से डब्बों को वॉश कर दूँगी। वैसे मैं रेगुलर में एक डेढ़ महीने में डब्बों को क्लीन करती रहती हूँ। जब भी कोई चीज़ ख़त्म होती है तो उसे मैं उसी के साथ साथ ही क्लीन करके फिर उसमें चीज़ों को फिल करना पसंद करती हूँ। लेकिन अभी दिवाली है तो दिवाली में जब तक हम हर एक चीज़ को साफ़ नहीं करते हैं तो हमारा खुद का ही मन नहीं मानता है। तो यहाँ पे मैं इसलिए सभी चीज़ों को फिर से सफाई करूँगी। लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा चीज़ों को क्लीन करने में टाइम नहीं लगता है क्योंकि वो बहुत बुरी तरह से गंदे नहीं हुए रहते हैं। और यहाँ पे अभी डोर वाले भैया को डोर लगाने में काफ़ी टाइम लगने वाला है, तो तब तक मैं यहाँ पे ये काम कर लूँगी। अगर हम ऐसे ही बैठे रहते हैं तो उन्हें भी लगता है कि ये बैठ के हमारे काम की निगरानी कर रही हैं, तो इसलिए हम अपना काम करते रहें, वो अपना काम करते रहें, तो टाइम का पता ही नहीं चलता है और टाइम हमारा अच्छी तरह से यूटिलाइज़ हो जाता है। तो इस तरह से सभी चीज़ों को निकाल के इसकी भी क्लीनिंग कर लूँगी। तो यहाँ का सेक्शन भी मेरा क्लीन हो गया है और उसके बाद फिर अब हम सामने की तरफ का सेक्शन भी साफ़ कर लूँगी। तो ऊपर की तरफ मैं इस तरह से जो मेरा ये मॉडुलर किचन का कबर्ड है, ऊपर के सेक्शन में मैं इस तरह से ऊपर इस तरह का शीट बिछा के रखती हूँ, जिससे कि कभी भी उस पर गंदगी नहीं होती है। मैंने पहले के भी वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया था कि आप भी इस तरह से अगर आपके फर्नीचर पे ऊपर की तरफ शीट बिछा के रखते हैं तो जो एक किचन में चिकनाहट आती है, वो ऑयल के छींटे वीटे की चिकनाहट आती है, वो उतना ज़्यादा होता नहीं है, फैलता नहीं है। और फैलता भी है तो वो शीट पे आ जाता है और उसे आसानी से निकाल के हम क्लीन कर सकते हैं। और इसी तरह से मैंने मेरे फ़िल्टर पे भी इस तरह से लगा रखा है, क्योंकि मेरे किचन में चिमनी नहीं है तो उसकी वजह से बहुत सारा तेल के और मसालों के धब्बे लगने का टेंशन रहता है। तो मैं इस तरह से अपने किचन की केयर करती हूँ।
आप देख सकते हैं हर जगह मैं उसी सॉल्यूशन का यूज़ कर रही हूँ। तो बार बार मैं कह रही हूँ कि बहुत ही इफ़ेक्टिव ये सॉल्यूशन बनता है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करना। मुझे ऐसे लगता है कि कोई चीज़ जब मेरे काम की होती है, मुझे बहुत उससे फ़ायदा मिलता है, तो वही फ़ायदा दूसरे लोग भी ले, इसलिए मैं आप लोगों को बार बार कह रही हूँ कि एक बार आप भी आपकी दिवाली की सफाई में इस तरह से सॉल्यूशन ज़रूर बना के ट्राई करना, आपकी मेहनत आधी हो जाएगी। तो ऊपर का सेक्शन अच्छे से साफ़ होने के बाद अब नीचे जो भी मेरे डब्बे हैं, जो भी उसमें राशन पानी रखती हूँ, सभी को निकाल के सभी को मैं खाली कर लेती हूँ अलग बर्तन में और उसे मैं फिर डब्बों को अच्छे से क्लीन करती हूँ। तो यहाँ पे देखिए सभी जो भी डब्बों में चीज़ें थी उसे मैंने खाली कर लिया है। अब उसे मैं अच्छे से डब्बों को साफ़ करके और उसमें फिर अच्छे से उसे ड्राई करके और उसमें सभी चीज़ों को फिल करके रख दूँगी। तो इस तरह से ऑलमोस्ट मेरे किचन के ऊपर की तरफ की पूरी सफाई हो जाएगी। फिर नेक्स्ट डे मैं नीचे के जो ट्रॉलीज़ हैं बर्तनों के उसे क्लीन करूँगी। तो इस तरह से जब हम वन बाय वन चीज़ें करते हैं तो हमें ज़्यादा काम का बर्डन भी नहीं आता है और अच्छी तरह से हमारा जो भी घर का जो भी सेक्शन हम क्लीन करने जाते हैं वो साफ़ हो जाता है। अगर हम एक ही साथ एक ही दिन सभी चीज़ों को करने जाते हैं तो जल्दबाजी में चीज़ें अच्छी से साफ़ नहीं होती है और हमें थकान भी हो जाती है। तो इस तरह से अगर आप क्लीनिंग करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको काम का बर्डन भी नहीं आएगा और बहुत अच्छे से आपका घर साफ़ सुथरा भी हो जाएगा। किचन की सफाई करने तक यहाँ पे ऑलमोस्ट भैया का भी काम होने वाला है, उनके भी डोर का काम ख़त्म होने वाला है। तो डोर का काम ख़त्म होते ही आप देख सकते हैं घर में कितनी सारी गंदगी फैल गई है। अब मुझे सबसे पहले पूरे घर को समेटना पड़ेगा, अच्छे से सफाई करनी पड़ेगी। अच्छे से सफाई करने के बाद फिर मैं आपको मेरे सोफ़े का कवर और डोर दिखाती हूँ कि किस तरह से मैंने सोफ़े का कवर चेंज किया है, फैब्रिक चेंज किया है और साथ ही डोर चेंज किया है। और कुछ आप लोगों के साथ डिटेल भी शेयर करूँगी जो आप लोगों के लिए यूज़फुल होगा। अगर आप भी इस तरह से कुछ आपके घर में काम कराते हैं तो इन सब बातों का हमें भी ध्यान रखना चाहिए। जब हम चीज़ें करते हैं तभी हमें उसका एक्सपीरियंस होता है। तो इस तरह से देखिए घर का काम होने के बाद अच्छे से सफाई कर ली मैंने, नहा धो ली, ये सब करने में शाम हो गई। और यहाँ आप देख सकते हैं ये है मेरा सोफ़े का कवर, बहुत ही अच्छा सा फैब्रिक इसमें लगाया है। फैब्रिक को देख के ऐसा लगता है कि ये फैब्रिक नहीं है, ये लेदर है, लेकिन बहुत अच्छा वाला फैब्रिक इन्होंने लगाया है। छः सौ रुपये मीटर में ये फैब्रिक मिला है और इसकी उन्होंने फिफ्टीन इयर्स की वारंटी दी है। और साथ ही इस तरह से जिप लगा हुआ है। पहले के भी कवर में मैंने इस तरह से जिप लगा के ही लिया था कि आराम से उसे मैं वॉश कर सकूँ निकाल के, जब भी कुछ त्यौहार हो या कवर गंदा लगे तो वॉश करके फिर से उसे लगा सकूँ। तो इस तरह से मैंने ये कवर चेंज किया है और उस पर जो मैंने फ़ोम यूज़ किया है वो रिलैक्स वेल का फ़ोम यूज़ किया है। बहुत ही अच्छा फ़ोम होता है, एक बार थोड़ा महंगा पड़ता है लेकिन उसकी भी 15 इयर्स की वारंटी है। बहुत ही अच्छा फ्लेक्सिबल टाइप का वो फॉर्म है जिसे लगाने के बाद मेरे सोफ़े का इस तरह से लुक आ रहा है। देखने के बाद मेरा मन खुश हो गया। इस जब हम इतनी सारी मेहनत करने के बाद अपने घर का लुक देखते हैं तो हमारी मेहनत सफल लगती है, क्योंकि हमें घर में छोटी बड़ी कोई भी हम काम जब करते हैं तो जब घर में एक चेंज लगता है तो काफ़ी उससे फ़र्क पड़ता है घर के इन्वायरमेंट में, माहौल पे। और यहाँ पे जो आ, मेरा पहले का सोफ़ा था उसका जो बॉडी है वो लेदर की है, तो आप देख सकते हैं उसका जो हेडरेस्ट दिख रहा है वो ब्लैक एंड वाइट में है, ऑफ वाइट में है। तो मुझे उससे ही थोड़ा मिसमैच करना था कि लगे नहीं कि ये मैंने अलग से इसमें फैब्रिक लगाया है। और साथ ही यहाँ पे मैंने इस तरह का कवर ला दिया था, छोटे वाले पिलो कवर, जो जो ब्लैक कलर की बॉडी दिख रही है उससे मैच हो जा रहा है। तो इस तरह से देखिए मेरे सोफ़े का ये मिक्स एंड मैच करके ये लुक आया है। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरे सोफ़े का फैब्रिक और सोफ़े का नया लुक कैसा लगा। इसी तरह से जो मैंने बाथरूम और टॉयलेट का डोर चेंज किया है वो देख लीजिए इस तरह से है। ये पीवीसी मटेरियल में आजकल नए वाले मार्केट में डोर आए हैं, जो कुछ वो कहते हैं कि प्लास्टिक का मटेरियल होता है कि आप इसे पानी में कितना भी यूज़ करेंगे तो ये ख़राब नहीं होता है। आजकल जहाँ भी जाएं अगर हम डोर लेने जाते हैं तो इस तरह का ही मटेरियल का डोर लगाने के लिए वो प्रेफर करते हैं बाथरूम और टॉयलेट के लिए स्पेशली। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है। बस इसमें प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे जो मेरा फ्रेम था वो मेरे पहले के ऑफ वाइट कलर के डोर के साथ उसका शेड था, तो अब मुझे इसका फ्रेम चेंज करना पड़ेगा, फ्रेम का कलर चेंज करना पड़ेगा। उसके बाद ये काफ़ी खूबसूरत लगने लगेगा। ऐसे भी आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर लग रहा है। पहले का डोर मेरा एकदम प्लेन था, लेकिन अब का डोर में इस तरह से इसमें थोड़ी सी डिज़ाइन जैसी बनी है, तो मुझे ये भी काफ़ी अच्छा लगा। और इस तरह का कलर है कि अगर बच्चे या हमसे ही कुछ गंदा हाथ लग जाए तो उसमें ज़्यादा दाग धब्बे दिख के नहीं आएंगे। तो इस तरह के पीवीसी डोर भी अगर आप भी आपके घर में कुछ इस तरह के डोर चेंज करने का सोच रहे हैं तो इस तरह के ही डोर को लगाने को प्रेफर करें। और साथ ही जो मेरा डाइनिंग टेबल था उसकी भी सीट को मैंने सेम सोफ़े के फैब्रिक से ही चेंज कर दिया है, सेम मैच कर दिया है। पहले का जो मेरा फैब्रिक था वो भी मैं सोफ़े के साथ ही डाइनिंग टेबल के चेयर का को भी मैंने मैच किया था, तो इसी के लिए मैंने अभी भी उसे सेम मैच कर दिया है।
सो
फ्रेंड, इस तरह से मेरी दिवाली की तैयारी चल रही है। आपके घर में आप क्या कर रहे हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, आप लोगों को पसंद आई हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।
और साथ ही बेल का भी बटन ज़रूर प्रेस कर देना कि मेरी आने वाली न्यू वीडियो के अपडेट्स आप तक मिलते रहें। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो में। Bye bye.